हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल student point vd में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? बढ़िया ही होंगे, अच्छे होंगे, खुशहाल होंगे और hp tet की तैयारी ज़ोरों शोरों से कर रहे होंगे। तो हम hp tet की jbt maths section की जो ये सीरीज लाए हैं, जिसमें हमने अभी तक previous year के पेपर जो 2023, 2022, 2021, 2020, 2019 और 2018 के हम कर चुके हैं और आज का जो हमारा पेपर है वो है 2017 का दोस्तों। तो उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जो आपका मन करे थम्स अप, अगर वीडियो अच्छी लगी थम्स अप, हार्ट या कमेंट जो भी आपको करना है वो कीजिए। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन क्या बोलता है आपका <clears throat> 92 क्वेश्चन। तो क्वेश्चन क्या है, अंडर रूट निकालना है आपको 0.000049 का। देखो इस तरह के क्वेश्चन मैंने आपको बताया है कि कैसे सॉल्व करेंगे। जहाँ भी ऐसा क्वेश्चन हो पॉइंट्स में हो तो पॉइंट्स हमेशा दिक्कत देता है, तो आपको क्या करना है, पॉइंट नीचे उतार देना है। अंडर रूट है जैसे 49 लिखते उसको, और 1 2 3 4 5 6, पॉइंट के आगे 6 अंक है तो 6 जीरो नीचे उतार दो, 6। अब इसका क्या है, स्क्वायर रूट कर दो, चार, अ, उनचास का होता है 7 और इसका होता है दो दो के जीरो के पेयर बना दो, दो दो, तो ये जाएगा 1 2 3, ठीक है। तो, तो यह आ जाएगा आपका 7 डिवाइड बाय 1 2 3 और यह आ जाएगा 0.007, दशमलव जीरो की दशमलव कर दी ऊपर तो 0.007, तो आपका आंसर हो जाएगा 0.007 ए बी आंसर दोस्तों। अगले क्वेश्चन की ओर, इसको सॉल्व करो, थ्री बाय फोर की power seven into four by three की पावर सेवन। देखो दोस्तों कितना सिंपल क्वेश्चन है। अगर आप 3 को 7 बार खोल के लिखोगे, ठीक है, और 4 को 7 बार खोल के लिखोगे, नीचे वाले 4 को भी 7 बार खोल के लिखोगे, नीचे इसको भी 3 को 7 बार खोल के लिखोगे, तो ये 3 से ये 3 कट जाएगा। आप इस तरीके से लिख सकते हैं इसको, 3 की पावर सेवन, 4 की पावर सेवन इंटू चार की पावर सेवन, थ्री की पावर सेवन, थ्री की पावर सेवन से थ्री की पावर सेवन कट जाएगा, चार की पावर सेवन से चार की पावर सेवन कट जाएगा, तो आपका आंसर बचेगा 1। ये आंसर। 93 क्वेश्चन, इसको परसेंटेज फॉर्म में लिखना है तो पहले आप इसको कन्वर्ट कर दो, दो दूनी चार, चार और तीन सात, मैंने क्या बताया, दो, इन दो की गुणा करते हैं और उसके साथ प्लस कर देते हैं, सात बाय दो आ जाएगा, दो दूनी चार, पाँच छः सात, सात बाय दो। परसेंटेज में कन्वर्ट करना तो मैंने हमेशा बोला जब परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो गुणा कर देंगे 100 से, ये आ जाएगा 50, पाँच सात पैंतीस, तो ये आ गया 350%। कितना आ गया दोस्तों, 350%, बी आंसर। और दोस्तों अगर आपको ये हमारे टॉपिक आपको इसकी थ्योरी पोर्शन देखना है, कंटेंट पोर्शन देखना है और उसके साथ ही previous year paper solve, previous year question भी साथ में देखने हैं, तो आप जा सकते हैं हमारे 25 डे crash course की सीरीज़ में, जिसमें क्या है कि हम आपको पहले कंटेंट बताते हैं, थ्योरी बताते हैं, उसके साथ ही उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बताते हैं, जितने भी टाइप के आते हैं प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चन बताते हैं। तो आप वहाँ जाके वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है, जो बहुत यूज़फुल होगी। ती-, तीस से एवरेज टाइम 25 से 40 मिनट, कोई वीडियो 25 मिनट की है, कोई 40 मिनट की है या कोई 30 मिनट की है, इसके बीच ये वीडियो, ज़्यादा लंबी वीडियो हमने नहीं रखी है, तो आप जा सकते हैं और देख सकते हैं और सारे क्वेश्चन कवर है उसमें। अब आ जाता है which one of the following is greater. देखो 50% ग्रेटर है कि तीन पॉइंट फाइव ग्रेटर है, तो आपने क्या करना है, 50% को तो ऐसे ही रहने दो, तीन बाई फाइव को कन्वर्ट कर दो परसेंट में। तो मैंने क्या बोला, 100 से गुणा करनी पड़ेगी आपको परसेंट में कन्वर्ट करने के लिए। बी पाँच सौ बीस, बी तम साठ, तो आ गया 60%। तो कौन सा बड़ा है, 3.5 बड़ा है, तीन बाय तीन थ्री बाय फाइव बड़ा है, A answer. Ninety six question, sixty six zero, इसको प्लस करना तो zero point zero zero six, अगला क्या है जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, अगला क्या है zero point six, zero point zero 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 six. देखो पॉइंट से आगे वाले पॉइंट से आगे ही चलेंगे, जो पीछे वाले वो पीछे ही चलेंगे, इस तरीके से होता है। छः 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 प्लस करेगा सबका तो छः छः sixty six point six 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 आ जाएगा चार बार, तो ये आ गया ए आंसर। अगला subtract the largest 5 digit number for the, from the largest 6 digit number. तो लार्जेस्ट 5 डिजिट नंबर कौन सा होता है, लार्जेस्ट 6 डिजिट नंबर कौन सा होता है, 9 9 9 9 9 9। देखो लार्जेस्ट नंबर को भी होगा 6 डिजिट, 4 डिजिट, 3 डिजिट, तो जितनी बार जितना नंबर बोला, जैसे 4 डिजिट बोला है लार्जेस्ट 4 डिजिट, तो 4 बार 9 लिख दो, वो लार्जेस्ट 4 डिजिट हो जाता है। 5 बोला है तो 4 बार 5 लिख दो, इस तरीके से। Subtract largest 5 digit number, तो 9 9 9 9 9, ये 5 डिजिट को माइनस कर दो, 0 0 0 0 0 9, तो ये आ गया आपका 9 0 0 0 0, 5 बार 0 है, 2 2 4 5, ए आंसर दोस्तों। क्या आंसर है, ए आंसर। अगला क्वेश्चन 75% ऑफ 90। देखो इस तरीके के क्वेश्चन होते हैं, 75% ऑफ 90 निकालने को बोला आपको, तो क्या करोगे, 75% ऑफ 90, इसको ऐसे लिख दो। देखो आपने पढ़ा है 75%, परसेंट का डिवाइड कर दो, कन्वर्ट करना है हमारे को परसेंट से नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट करना है तब करना पड़ेगा डिवाइड। 75% गुणा ऑफ का लग जाएगी गुणा 90, इसको सॉल्व करो, 0 से 0 कट की <clears throat> पाँच दूना दस, पाँच एकम पाँच, पाँच पाँच पच्चीस, पंद्रह आ गया, ठीक है। तो आपका क्या बन गया, अब ये नहीं कटेगा, पाँच दूना दस यहाँ कट गया दो, ये जीरो से जीरो कट गया, ठीक है। तो पंद्रह नाइन एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस डिवाइड बाय दो, तो क्या जाएगा, दो छः के बारह, एक चल गया, दो सात चौदह, तो इस दो सात चौदह आ गया। उसके बाद क्या बचा, एक बचा आगे, तो दो पाँच दस, तो ये आ गया सतासठ पॉइंट पाँच। कितना आ गया दोस्तों, सतासठ पॉइंट पाँच आपका ए आंसर।
आगे चलते हैं 99 क्वेश्चन, 0.2, 0.002, 0.0002 गुना करना है। देखो पॉइंट को दिक्कत देता है जिनको, पॉइंट पहले उतार दो, 10 आ जाएगा इसका, इसको तो आ जाएगा 100, पॉइंट के आगे जितने अंक होते हैं उतनी जीरो लग जाती है नीचे, 2 आ जाएगा 3, 2 की गुणा कर दी 8 आ गया, 2 दूनी 4, 4 दूनी 8, इनकी गुणा कर दी क्या गया 1 2 3, 2 0 1 0 3 और 3 0 ये 6 0। अब क्या है 10 8 का ऊपर कर दो इसको कन्वर्ट, तो क्या करोगे 8 की देखो कितनी जीरो है 6 जीरो है, तो 10 की पावर 6, तो 10 की पावर 6 ऊपर चल जाएगा तो माइनस का बन जाएगा 10 की पावर माइनस 6। ये वाला एक्सपोनेंट में मैंने आपको समझा है कैसे कन्वर्ट होते हैं, तो वहाँ जाके आप वो देख सकते हैं। तो एट इंटू दस की power minus six, eight into दस की power minus six, B answer है इसका दोस्तों। A train cover a distance of three hundred seventy, uh, seven, uh, three thousand seven hundred fifty kilometer in 25 hour. How much average distance the same train will cover in 1 hour? देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, 25 आवर में एक ट्रेन कितनी चल रही है, 3750 चल रही है, तो एक घंटे में कितनी चलेगी, तो एक घंटा 25 चल जाएगा इसके नीचे, 3750 बाय पच्चीस, पच्चीस एकम पच्चीस, ठीक है। तो ये आ गया, आगे बच के आपके पास 30 12, तो 125 बन गया, 12 आगे चल गया 125 बन गया, 25 चौके 100, 25 पाँच एक सौ पच्चीस, पाँच जीरो, तो ये आ गया एक सौ पचास, एक सौ पचास किलोमीटर। एक घंटे में कितनी चलेगी, 150 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन, अनिल टुक 50 apple from a box of apples, he distribute 30 apple among his 3 friend. देखो अनिल ने क्या किया, 50 एप्पल उठाए एक पेटी से, उसमें से उसने 30 एप्पल क्या कर दिए, डिस्ट्रीब्यूट कर दिए among his 3 friend equally, ठीक है। After this he took 2 apple back from each of his friend. देखो 10 10 उसने बांट दिए, 10 10 10, उसमें से क्या उसने 2 2 वापस ले लिए फिर से अपने फ्रेंड, 2 2 2, 3 फ्रेंडों से थे, 2 2 वापस ले लिए, तो उसके पास कितने एप्पल बचे, देखो 50 में से 30 उसने ले लिए, तो यहाँ कितने बचे, 20 बचे उसके पास। उसके बाद उसने 10 10 अपने दोस्तों में बांट दिए, तो फिर से 2 2 वापस ले लिए, तो 2 4 6 और 20 26 एप्पल उसके पास बचे। कितने बचे, 26, A answer. Mohan purchase car for 8000 and sold it after 1 year of loss of 25%, find the selling price of car. देखो मोहन ने क्या किया, परचेज की कार 8000 की और सोल्ड कर दी उसको after 1 year at the loss of 25%, find the selling price of car. तो आपको क्या करना है, आपको निकालना है 25% ऑफ एट हंड्रेड, एट थाउजेंड। क्यों, देखो 25% का उसने लॉस किया तो आपको क्या निकालना पड़ेगा, 8000 का 25% निकालना पड़ेगा, ठीक है। और जो 25% निकाल के आएगा उसको माइनस कर दोगे अब 8000 से, तो वो जितने की कार उसने बेची, तो 25% ऑफ 8000 निकालो, पच्चीस सौ डिवाइड कर दो 100 से, ऑफ की गुणा लगा दो 8000, दो जीरो से दो जीरो कट गया तो पच्चीस आठे दो सौ, ठीक है दोस्तों, दो सौ और एक जीरो लग गई दो हज़ार। तो उसने कितने के बेची, दो हज़ार के लॉस पे बेची। कितने के बेची दोस्तों, दो हज़ार के लॉस पे बेची। तो उसने आठ हज़ार की कार ली थी तो बेची कितने की, आठ हज़ार, आठ हज़ार की ली थी, दो हज़ार के लॉस पे बेची, तो माइनस कर दो दो हज़ार, तो कितना बच गया, छः हज़ार, छः हज़ार B answer. Rita deposit पाँच हज़ार in a bank for three year, three year at annual rate of interest. If she got छः पैंसठ सौ after three year then what the rate of interest. देखो उसने क्या किया, रीता ने डिपॉजिट की पाँच हज़ार एक बैंक में थ्री इन तीन सालों के लिए, कितना किए पाँच हज़ार, प्रिंसिपल अमाउंट कितना है पाँच हज़ार। इसकी भी video simple interest compound interest की वीडियो आप जाके हमारे twenty five day crash course में देख सकते हैं, वहाँ मैंने आपको ढंग से बताया है। प्रिंसिपल अमाउंट क्या है, रीता डिपॉजिट पाँच हज़ार in a bank for three year, time कितना है three year, at annual rate of interest. If she got पैंसठ सौ, तो उसका सिम पैंसठ सौ मिलेगा उसको, ठीक है, कितने मिले उसको बाद में तीन साल बाद पैंसठ सौ मिले, तो उसमें इंटरेस्ट कितना लगा पाँच हज़ार। तो उसने अपने बैंक अपने पैसे डिपॉजिट कराए थे बैंक में, तो उसको बैंक से कितने मिले एक्स्ट्रा पंद्रह सौ, तो वो हो गया सिम इंटरेस्ट हो गया, क्या हो गया इंटरेस्ट हो गया पंद्रह सौ, पंद्रह सौ इंटरेस्ट हो गया। Then what is the rate of interest, rate of interest पूछ रहे हैं कि कितना परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट था। तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या बताया था मैंने आपको, principal into rate into time into divide by hundred. जब तक आपको कंपाउंड इंटरेस्ट ना पूछा जाए तब तक सिंपल इंटरेस्ट का ही फॉर्मूला होता है। मैक्सिमम कंपाउंड इंटरेस्ट एक्चुअल में होता है लिखा हुआ क्वेश्चन में, तभी कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला लगता है। ये सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है। सिंपल इंटरेस्ट कितना है आपको पंद्रह सौ, सिंपल इंटरेस्ट कितना लगा है पंद्रह सौ लगा है, और प्रिंसिपल अमाउंट कितना था पाँच हज़ार, रेट आपको निकालना है, टाइम था तीन साल बटा सौ, दो जीरो जीरो कट गई, ठीक है, तो पंद्रह सौ आ गया इसके नीचे, पंद्रह सौ के नीचे आ गया पचास गुणा तीन। अब क्या करो, जीरो से जीरो काट दो इससे, पाँच तीन पंद्रह, ये आ गया तीस, तीन से तीस कट गया तो दस, तो रेट कितना आ गया दस, रेट कितना आ गया दस परसेंट का रेट आ गया, कितना आ गया रेट दस परसेंट का, ए आंसर दोस्तों। अगला क्वेश्चन, एलसीएम ऑफ चार छः बारह और पंद्रह का एलसीएम। दोस्तों एलसीएम मैंने आपको निकालना बहुत बार बताया है, इजी ट्रिक से बताया है, मैं इससे इजी जो मैं इसकी शॉर्ट ट्रिक उससे करूँगा। देखो चार छः बारह पंद्रह को लिखता हूँ, चार को आप कैसे तोड़ सकते हो दो गुणा दो, छः को कैसे तोड़ सकते हो दो तीन छः, बारह को कैसे तोड़ सकते हो दो चार तीन बारह, चार तीन बारह, चार तीन बारह में तोड़ दो, चाहे दो गुणा दो इंटू तीन में तोड़ दो, ठीक है। पंद्रह को तोड़ सकते हो पाँच तीन पंद्रह। देखो दो इधर भी है, दो इधर भी है, दो इधर भी है, एक एक बार सबसे दो एक एक बार ले लिया हमने, तो दो लिख दिया नीचे, एक काट दिया। अब देखो दो एक बार इधर है, यहाँ दो नहीं है दूसरा, यहाँ दूसरा दो है, तो एक बार दो इससे काट दो, यहाँ से काट दो, दो हमने फिर से लिख दिया। तीन यहाँ एक बार है, यहाँ भी एक बार है, यहाँ भी एक बार है, तो तीनों तीनों को काट दो और एक लिख दो तीन नीचे।
पाँच एक बार है तो पाँच लिख दो, काट दो से, तो ये आ गया आपका दो दूनी चार, चार तीन बारह, बारह पाँच साठ, तो एलसीएम आ गया साठ आपका। बाकी मैंने short trick S C F L C M की भी वीडियो बनाई है twenty five day crash course में, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। अभी अगर, अभी क्या पता अगर आप जल्दी वीडियो देख रहे हैं तो अभी तक नहीं आई होगी, परंतु कुछ टाइम में आने वाली है। अगर आप वीडियो लेट देख रहे हैं तो हो सकता है कि वो twenty five day crash course maths का है, उसमें सारी वीडियो आ चुकी होगी। और अगर अभी तक नहीं आई है तो कमेंट जरूर कीजिए कि सर वीडियो लाइए, हमें वीडियो डालिए, तो मैं जल्दी वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। अगला क्वेश्चन, एच सी एफ निकालो दो सौ पचास और छः सौ का। तो मैंने एच सी एफ निकालना आपको बताया है, दो सौ पचास और छः सौ कैसे लिख दो। देखो ऐसा कौन सा नंबर है जिससे दोनों नंबर कट रहे हैं आपस में, दोनों नंबर एक साथ कट रहे हैं, तो पाँच से पाँच पाँच पच्चीस जीरो, छः सौ भी कटता है, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, एक सौ बीस, फिर से पाँच से कट जाएंगे ये, ठीक है, पाँच दहा पचास, पाँच दूनी दस, पाँच चौका बीस। अब देखो ये किससे कट रहे हैं, दोनों नंबर दो से कट जाएंगे, दो पाँच दस, बारह दूना चौबीस। तो देखो अब पाँच और बारह है कोई नंबर ऐसा जो पाँच को भी काट दे और बारह को भी काट दे, कोई नंबर नहीं है एक के अलावा, तो एक से कर दिया। अब ये खत्म हो गया इधर, तो पाँच पाँच पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, तो इसका एच सी एफ क्या आ गया, पचास आ गया दोस्तों, जो है ए आंसर। अगला क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, क्या है, छप्पन माइनस पैंतालीस, छप्पन माइनस पैंतालीस plus under root x is equal to सोलह। तो इस क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करोगे दोस्तों, सिंपल सा क्वेश्चन है, कुछ नहीं, छप्पन और पैंतालीस को माइनस करो, कितना आ गया, छप्पन और पैंतालीस को माइनस करोगे तो पाँच और छः पचास और पाँच ग्यारह, तो यह आ जाएगा ग्यारह प्लस पाँच एक्स इज इक्वल टू सोलह। पाँच एक्स को इधर जाने तो सोलह माइनस ग्यारह, तो एक्स इज इक्वल टू पाँच, यह जाएगा सोलह, पाँच आ गए आपके पास, ठीक है दोस्तों। तो अच्छा सॉरी गलती हो गई, ये सॉरी दोस्तों, ये ग्यारह आ गया, अंडर रूट एक्स है ये, और सोलह, अंडर रूट एक्स सोलह माइनस ग्यारह, तो under root x is equal to पाँच, पाँच आ गया। स्क्वायर ले लो दोनों साइड, दोनों साइड स्क्वायर ले लो, अंडर रूट से एक्स कट जाएगा तो, और यहाँ पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई पच्चीस, जो मैं से पूछी थी, पच्चीस बी आंसर। अगला question, the population of village is पाँच हज़ार at the increase at the rate of two percent every year, after two year the population will be. देखो ये होगा आपका कंपाउंड इंटरेस्ट से फार्मूला, किससे होगा, कंपाउंड इंटरेस्ट से होगा। मैंने कंपाउंड इंटरेस्ट वाले वीडियो में बताई है उसकी प्रॉपर्टी में, एप्लीकेशन में कि कहाँ कहाँ यूज़ होता है कंपाउंड इंटरेस्ट। तो पॉपुलेशन ऑफ विलेज कितनी है दोस्तों, पाँच हज़ार। मैंने क्यों कंपाउंड इंटरेस्ट लगाया इसमें, क्योंकि देखो पॉपुलेशन ऑफ विलेज एक साल है, एक साल में पॉपुलेशन ऑफ विलेज कितनी है यहाँ पे पाँच हज़ार है। मान लो एक साल बाद वो होगी पाँच हज़ार एक सौ बीस, पाँच हज़ार एक सौ बीस होगी, ठीक है, पाँच हज़ार एक सौ बीस हो गई इसकी पॉपुलेशन।
ठीक है, तो अब देखो जो इसमें इंटरेस्ट, जो इसमें दो परसेंट के इंटरेस्ट से बढ़ रही है वो पाँच हज़ार एक सौ बीस पे भी दो परसेंट लगेगा। ठीक है, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ेगी तो फिर से पाँच हज़ार एक सौ बीस पे भी ना आपका रेट लगेगा, तो इसलिए इसमें कंपाउंड इंटरेस्ट लगता है। मैंने आपको वहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट वाली वीडियो में सही से समझाया है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ कंपाउंड इंटरेस्ट लगता है। तो पॉपुलेशन ऑफ विलेज, अगर अभी वीडियो, वीडियो अभी तक नहीं आई है तो कमेंट कीजिए सर कि वीडियो जल्दी जल्दी लाइए 25 डे crash course की, तो वीडियो जल्दी आ जाएगी। अभी मेरे हिसाब से एक ही वीडियो डली है, तो जो उस वीडियो पर टारगेट दिया है वो पूरा नहीं हुआ है, तो अभी तक एक ही डली है, धीरे धीरे डलती रहेगी। The population of village is पाँच हज़ार at the increase at the rate of two percent every year. After two year the population will be. देखो पॉपुलेशन ऑफ विलेज कितनी है, प्रिंसिपल कितना है, प्रिंसिपल मान सकते हैं आप इसको, पॉपुलेशन कितनी विलेज की पाँच हज़ार, एट इंक्रीज द रेट कितने पे इंक्रीज हो रही है, दो परसेंट पे every year. After two year the population will be. ठीक है, तो हमारे को कितना निकालना है, टाइम कितना है, दो ईयर, तो पॉपुलेशन बतानी है हमारे को। तो प्रिंस कम अमाउंट का फार्मूला होता है कंपाउंड इंटरेस्ट में, यहाँ पे टोटल पॉपुलेशन का फार्मूला है, टोटल पॉपुलेशन पाँच हज़ार क्या होता है, principal one plus rate by N divide में सौ, और चलो ये वाला फार्मूला नहीं, ये लगाते हैं आर बाय हंड्रेड और टाइम। देखो टोटल पॉपुलेशन है ये, टोटल पॉपुलेशन, तो प्रिंसिपल पॉपुलेशन स्टार्टिंग में नहीं थी पाँच हज़ार, वन प्लस रेट कितना है दो का, डिवाइड सौ, टाइम कितना है दो साल, तो पाँच हज़ार और यहाँ पे आ जाएगा इसको सॉल्व करके अंदर एक सौ दो डिवाइड बाय सौ की पावर टू। ठीक है दोस्तों, कितना आ गया एक सौ दो डिवाइड बाय सौ की पावर टू आ गया दोस्तों। अब क्या करोगे आप, इस इसको खोल के लिख दो, पाँच हज़ार एक सौ दो की पावर हंड्रेड की एक सौ दो की डिवाइड बाय हंड्रेड बाय की पावर टू, तो पाँच हज़ार एक सौ दो गुणा एक सौ दो सौ गुणा सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गई दोस्तों, एक जीरो से एक जीरो कट गई, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, दो से एक कट गया, दो पाँच दस, दो एक इक्यावन, तो एक सौ दो गुणा इक्यावन कितना होता है, एक सौ दो गुणा इक्यावन जो होगा दोस्तों वो आपका आंसर होगा, जो होगा आपका बावन हज़ार पाँच हज़ार दो सौ दो, पाँच हज़ार दो सौ दो दोस्तों। ठीक है, पाँच हज़ार दो सौ दो, एक सौ दो गुणा इक्यावन कर लो, एक दूना दो, एक जीरो जीरो, एक एकम एक, पाँच दूना दस, एक, पाँच जीरो जीरो एक आ जाएगा, और पाँच एकम पाँच, तो आ जाएगा दो जीरो दो पाँच, पाँच हज़ार दो सौ दो। तो आपकी दो साल बाद पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी दोस्तों, टोटल पॉपुलेशन पाँच हज़ार दो सौ दो हो जाएगी।
पचहत्तर percent of student in school are boys and the number of girl in चार सौ बीस, the number of boys is. देखो पचहत्तर percent of the student in school क्या है, बॉयज़ है, and the number of girl चार सौ बीस है। देखो पचहत्तर परसेंट अगर बॉय है तो पच्चीस परसेंट गर्ल होगी, पच्चीस परसेंट गर्ल होगी, पच्चीस परसेंट गर्ल होगी, और पच्चीस परसेंट ऑफ गर्ल कितनी है, वो चार सौ बीस है, ठीक है, चार सौ बीस है, चार पच्चीस। तो आप क्या लिख सकते हैं, पच्चीस परसेंट ऑफ, पच्चीस परसेंट ऑफ एक्स, एक्स कोई भी नंबर जो माना है आपने, नंबर जो टोटल नंबर है, एक्स कितना है, चार सौ बीस है, है जो पच्चीस परसेंट हम एक्स का निकालेंगे वो चार सौ बीस के बराबर है, तो पच्चीस परसेंट की डिवाइड कर दो सौ गुणा एक्स चार सौ बीस, एक्स को इधर रहने दो चार सौ बीस सौ बाय पच्चीस, इसको इधर को ले आए आप, पच्चीस चौके सौ चार, चार जीरो जीरो चार दूनी आठ, चार चौके सोलह, सोलह अस्सी आ गया आपका, क्या आ गया, सोलह अस्सी, एक्स है सोलह अस्सी, मतलब टोटल पॉपुलेशन, टोटल बच्चे कितने स्कूल में, सोलह अस्सी है। आपसे क्या पूछा है, द नंबर ऑफ बॉयज़, देखो सोलह अस्सी टोटल बच्चे हैं स्कूल में, नंबर ऑफ गर्ल है चार सौ बीस, तो टोटल बॉयज़ कितना आ गया, माइनस कर दो दोनों को, दो छः दो एक, बारह सौ साठ आपके टोटल बॉयज़ है दोस्तों। टोटल बॉयज़ कितने हैं, बारह सौ साठ। The difference between two whole number is sixty six and the ratio of two number is two ratio five, the two number are. देखो नंबर, रेशियो नंबर का क्या दिया है, टू एक्स और फाइव एक्स की फॉर्म में लिखते हैं हम। देखो रेशियो दिया है तो रेशियो क्या होता है, स्मॉलेस्ट फॉर्म होती है उसी की, उन्हीं नंबरों की स्मॉलेस्ट फॉर्म है रेशियो, ठीक है। जो नंबर हमारे पास है, जो हमारे को difference between two whole number है, जो उनकी स्मॉलेस्ट फॉर्म क्या है, रेशियो होती है। रेशियो सबसे स्मॉलेस्ट फॉर्म होती है नंबर्स की, तो उन टू होल नंबर का रेशियो क्या है, टू रेशियो फाइव। तो हम इसको लिखेंगे two x five x, first number है मान लो टू एक्स, सेकंड नंबर है फाइव एक्स। इनका डिफरेंस बोला है छियासठ, तो पाँच एक्स और टू एक्स का डिफरेंस कितना आ गया, तीन एक्स। और इनका कितना बोला है, किसके बराबर इनका डिफरेंस, छियासठ के बराबर बोला है इन्होंने। तो एक्स इज इक्वल टू छियासठ बाय तैंतीस, छियासठ बाय थ्री, तीन से काट दो, तीन दूना तीन दूना छः, तीन दूना दो, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, बाईस। द टू नंबर आर, तो नंबर पूछे हैं, तो देखो पहला नंबर क्या था, टू एक्स, तो एक्स की वैल्यू डाल दो उसमें ट्वेंटी टू, पाँच गुना ट्वेंटी टू, तो एक आ गया चौंतालीस, एक आ गया एक सौ दस, चौंतालीस एक सौ दस A. The sum of three angles of triangle is, देखो सम ऑफ थ्री एंगल होते हैं जो ट्राइंगल के, वो होता है एक सौ अस्सी, ये पता होना चाहिए आपको। The angle of equilateral triangle are, तो इक्विलेटरल ट्राइंगल होता है दोस्तों, उसके सारे एंगल क्या होते हैं, बराबर होते हैं, all angles are equal, B answer होते हैं। The supplementary angle of seventy three, तो सप्लीमेंट्री एंगल होते हैं वो क्या होता है, दो एंगलों का सम होता है, वो होता है एक सौ अस्सी। कितना होता है, एक सौ अस्सी। अगर एक एंगल कितना है, तिहत्तर है, तो तिहत्तर plus angle second is equal to एक सौ अस्सी। तो एंगल टू निकालना हमारे को, तो एक सौ अस्सी माइनस तिहत्तर कितना आ जाएगा आपके पास, एक सौ सात आ जाएगा दोस्तों, जो होगा डी आंसर। The circumference of circle is एक सौ बत्तीस, then area of circle. देखो सरकमफ्रेंस है किसी सर्कल का, यदि वृत्त की परिधि कितनी है, एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर है, तो हमारे से पूछा है वृत्त की परिधि अगर एक सौ बत्तीस सेंटीमीटर है तो हमारे से पूछा है कि एरिया क्या होगा। तो आपको सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला पता है, टू पाई क्या है, टू पाई आर. कितना बोला है हमारे पास, एक सौ बत्तीस बोला है, तो आर इज इक्वल टू एक सौ बत्तीस, आर इज इक्वल टू एक सौ बत्तीस टू पाई आ जाएगा इधर, तो पाई को खोल के लिए तो बाई बटा सात, सात ऊपर चल जाएगा आपका इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ से आपका दो, दो छः बारह, दो छः बारह, बाई त्याम बाई, बाई एकम बाई दूनी चार, बाई त्याम छा सिक्सटी सिक्स, तो तीन आ गया, सात त्याम इक्कीस, तो आर आपके पास आ गया दोस्तों इक्कीस। कितना आ गया आर, आर आ गया आपके पास एक इक्कीस। अब क्या करोगे आप, आर की वैल्यू आ गई इक्कीस। आपको क्या बोला है, एरिया बोला है निकालने को, तो सर्कल का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया, सर्कल के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया होता है दोस्तों आपके पास पाई आर स्क्वायर. तो बाईस बटा सात आर है आपका इक्कीस, तो इक्कीस गुणा इक्कीस लिख दिया दो बार, सात त्याम इक्कीस, तीन आ गया। तो आप करोगे तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तिरसठ गुणा बाईस कर दो, तिरसठ गुणा sixty three into twenty two कर दो, sixty six into twenty two जितना आएगा वो आपका आंसर होगा, ठीक है दोस्तों। तो sixty, sixty three into twenty two था, ट्वेंटी टू टू था, हाँ, तो क्या आएगा, तीन दूना छः, छः दूनी बारह, तीन दूना छः, छः दूनी बारह, छः आठ तीन तेरह, तो तेरह सौ छियासी, तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर हो जाएगा आपका। एरिया हमेशा सेंटीमीटर स्क्वायर में होता है, ये वाला नहीं होगा, दूसरा सेकंड वाला, फर्स्ट वाला होगा। एरिया होता है सेंटीमीटर स्क्वायर में। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, इजी क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन भी है कई। If the volume of cube is zero point three four three centimetre cube then the side of the cube. देखो वॉल्यूम ऑफ क्यूब का फार्मूला होता है साइड का क्यूब, वॉल्यूम ऑफ क्यूब होता है साइड का क्यूब, और आपके पास कितना दिया है ये जीरो पॉइंट थ्री फोर थ्री। मैंने बोला पॉइंट वाला दिक्कत देता है तो उसे खोल के लिख दो थ्री फोर थ्री, दशमलव नीचे, दशमलव के जीरो नीचे उतार दो, एक दो तीन, जी तीन अंक है दशमलव के आगे तो तीन जीरो नीचे उतर जाएगी। क्यूब क्या होता है तीन सौ तैंतालीस, किसका क्यूब होता है दोस्तों, सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस होता है, क्यूब रूट। और दस इसका क्या होगा, दस होगा। मैंने क्यूब वाले चैप्टर में इनको निकालना बताया, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। तो इसका क्या zero point seven, zero point seven ये आंसर दोस्तों।
टू की power ten minus one divisible by, किससे डिविजिबल होता है? देखो टू की पावर टेन होता है आपका एक हज़ार चौबीस, माइनस वन करना है आपको, तो एक हज़ार चौबीस को करोगे, रिपीटेड क्वेश्चन है, एक हज़ार तेईस आएगा। और एक हज़ार तेईस का तीन का डिविजिबिलिटी रूल बोलता है कि जो अगर इनके नंबरों को सम करेंगे, अगर ये तीन से डिवाइड हो जाते हैं सम करके, तो तीन से ये पूरा नंबर भी डिवाइड हो जाएगा। तो यह आ जाता है तीन दो पाँच छः, छः आ रहा है, छः तीन से डिवाइड हो जाता है, तो ये पूरा नंबर भी तीन से डिवाइड हो जाता है। तो इसका आंसर होगा आपका सी। एक सौ तेईस देखो दो से कभी नहीं होगा कि दो से वही डिवाइड होता है जिसके लास्ट में इवन नंबर होता है, चार से वो डिवाइड होता है तो जिसका लास्ट के दो अक्षर चार से डिवाइड हो जाते हैं, तो ये भी नहीं होगा। दस से वो होते हैं जिनके अंत में जीरो हो, ठीक है, दस से क्या होता है जिनके अंत में जीरो हो, तो ये भी नहीं होगा, तो ये तीन से ही होगा। Sum of two number is thirty two, one of the number is minus thirty six, then the other number is. देखो दो नंबरों का सम एक्स प्लस वाई का सम कितना बोल रहे हैं, थर्टी टू बोल रहे हैं, और एक नंबर इसमें से इनमें से माइनस थर्टी सिक्स है, तो दूसरा नंबर क्या होगा, तो आपको वाई की वैल्यू निकालनी है, तो y is equal to thirty two, ये माइनस का ये प्लस इक्वल टू के दूसरी तरफ को चले जाएगा तो प्लस हो जाएगा दोस्तों, तो प्लस थर्टी सिक्स, आठ छः अठासठ हो गया, क्या होगा अठासठ। Which number is neither a prime number not a composite number. एक ऐसा नंबर है, नंबर सिस्टम की पहली वीडियो जो आ गई है उसमें मैंने सारा बताया है कि वन क्या है, ना तो कंपोजिट नंबर है ना तो प्राइम नंबर है। Which number is neither prime number not a composite number, one है ऐसा नंबर। अगला क्वेश्चन, माइनस सेवन को भाग करना आपको इक्कीस बाय तेरह से, इस तरीके से माइनस सेवन इक्कीस को इक्कीस बाय तेरह को उल्ट के लिख दोगे तो यह आ जाएगा तेरह बाय इक्कीस, ऐसे गुणा भाग में है तो गुणा में हो जाएगा, सात त्याम इक्कीस, तो यह आ जाएगा माइनस तेरह बटा तीन, माइनस तेरह बटा तीन बी आंसर। देखो टू की पावर जीरो गुणा तीन की पावर जीरो, सौ बार रिपीट हो चुका है ये क्वेश्चन, चार की पावर जीरो, मैंने बोला किसी की पावर जीरो होगी तो वो वन बन जाता है, तो ये वन आ जाएगा इसका आंसर। किसी की भी पावर जीरो हो जाती है वो वन बन जाता है। If the cost price of price बोला है ना पच्चीस रुपये है, कॉस्ट प्राइस कितनी है पच्चीस रुपये, लॉस कितने का हो गया पच्चीस परसेंट का लॉस हो गया। देन सेल प्राइस पूछा है इन्होंने कि सेल प्राइस कितने का है, कितने में सेल की अगर आपको लॉस हुआ तो आपने पच्चीस का क्या निकालना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालना है, ट्वेंटी फाइव पच्चीस का पच्चीस परसेंट, हिंदी में लिखना है ऐसे, अगर इंग्लिश में twenty five percent, twenty five percent of twenty five, twenty five percent of twenty five, ठीक है, तो पच्चीस परसेंट की लगा देनी है, नीचे नीचे सौ कर देना है, और पच्चीस, पच्चीस चौके सौ चार, तो पच्चीस बाय फोर आ गया, पच्चीस डिवाइड बाय फोर आ गया, तो पच्चीस डिवाइड बाय फोर कितना आ जाएगा आपके पास दोस्तों, करके देख लेते हैं, छः चौके चौबीस, छः पॉइंट एक चल गया, छः दून चार दूनी आठ, दो चल गया, छः पाँच चौका बीस, तो छः पॉइंट पच्चीस आ गया। ठीक है, तो पच्चीस परसेंट का पच्चीस का कितना हो गया, छः पॉइंट पच्चीस हो गया। ठीक है, ये है क्या है आपके पास, ये है आपके पास लॉस। अगर कोई चीज़ पच्चीस की है और उसमें लॉस हो गया आपका छः पॉइंट पच्चीस, तो वो चीज़ आपने कितने की बेची ये निकालो, पच्चीस से माइनस कर दो छः पॉइंट पच्चीस, दस पाँच आ जाएगा, नौ बचा सात आ जाएगा, यहाँ पे चार बचा, यहाँ से ले लेंगे चौदह, छः छः बारह, आठ आ जाएगा, एक, अठारह पॉइंट पचहत्तर रुपये की बेची आपने, कितने की बेची, अठारह पॉइंट पचहत्तर रुपये की, सी आंसर दोस्तों। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो, जाहिर है अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी तो कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।